हाय फ्रेंड्स, क्या आप poco mobile में किसी का कॉल ऑटोमेटिक रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं या आप जानना चाह रहे हैं कि poco mobile में अपने आप किसी का कॉल रिकॉर्ड हम कैसे कर सकते हैं? तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, poco mobile में अपने आप किसी का कॉल रिकॉर्ड करने के लिए, automatic call record करने के लिए सबसे पहले आपको अपने डायलर पैड को ओपन करना होगा। डायलर पैड ओपन करने के बाद फ्रेंड्स कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ ऊपर में राइट साइड कॉर्नर में आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा। तो फ्रेंड्स इसी थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा। तो फ्रेंड्स इसी सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉल रिकॉर्डिंग का। तो फ्रेंड्स इसी कॉल रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन पे एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड अननोन नंबर। तो फ्रेंड्स अननोन नंबर मतलब किसी का भी आपके कॉन्टैक्ट में जो नंबर सेव नहीं होगा, अगर किसी नया नंबर से आपको कॉल आ रहा है तो फ्रेंड्स उसके कॉल को रिकॉर्ड करने के लिए इसे इनेबल करना होगा। तो फ्रेंड्स इसे इनेबल करेंगे, यहाँ पे ऑलवेज रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, रिकॉर्ड उस पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स ये इनेबल हो जाएगा। इससे क्या होगा कि आपके कॉन्टैक्ट में जो नंबर सेव नहीं होगा उसका कॉल रिकॉर्ड होने लगेगा। जब भी आप कॉल रिसीव करिएगा तो उसका कॉल ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होने लगेगा। आपको कोई भी सेटिंग करने का कोई ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स ये तो हुआ कि जिसका नंबर सेव नहीं है उसका कॉल कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप चाह रहे हैं कि आपके कॉन्टैक्ट में जो नंबर सेव है उसका कॉल रिकॉर्ड करें तो फ्रेंड्स यहाँ नीचे में आपको सिलेक्टेड का ऑप्शन मिलेगा। तो फ्रेंड्स इसी सिलेक्टेड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको चूज़ ए कॉन्टैक्ट, तो फ्रेंड्स इसी पे एक बार क्लिक करेंगे चूज़ ए कॉन्टैक्ट पे। तो फ्रेंड्स क्लिक करने के बाद अब आपको जो भी नंबर का कॉल रिकॉर्ड करना है उसे आप सिलेक्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स जैसे कि मैंने सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ ऊपर में ऑलवेज रिकॉर्ड सिलेक्ट का ऑप्शन है, तो फ्रेंड्स इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ नीचे में ऑलवेज रिकॉर्ड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड्स ये सिलेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इससे क्या हुआ कि अब आप जो नंबर सिलेक्ट किए हैं उस नंबर का कॉल जब भी आएगा आप रिसीव कीजिएगा, उसका कॉल ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होने लगेगा। तो फ्रेंड्स आपको कोई सेटिंग करने का ज़रूरत नहीं होगा। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से आप भी अपने poco mobile के कॉल को ऑटोमेटिक रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।